Hello friends, welcome back to Mansistudychannel। दोस्तों आज है 1 जुलाई 2023 और 1 जुलाई 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में हम सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और फ्रेंड्स ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पर डेली लाइव आती है, तो आप सभी लोग सुबह 7 बजे इस क्लास के साथ जुड़िएगा। चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है, श्री सर्बानंद सोनोवाल द्वारा शुरू किए गए सागर सामाजिक सहयोग सी एस आर दिशा निर्देशकों का उद्देश्य क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है स्थानीय सामुदायिक मुद्दों को संबोधित करने के लिए बंदरगाहों को सशक्त बनाना। सेकंड ऑप्शन है सी एस आर गतिविधियों पर सरकारी नियंत्रण बढ़ाना। थर्ड ऑप्शन है प्रमुख बंदरगाहों के लिए सी एस आर खर्चों को कम करना। और फोर्थ ऑप्शन है सी एस आर परियोजनाओं के दायरे को सीमित करना। बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? श्री सर्बानंद सोनोवाल द्वारा शुरू किए गए सागर सामाजिक सहयोग सी एस आर दिशा निर्देशकों का उद्देश्य क्या है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, स्थानीय सामुदायिक मुद्दों को संबोधित करने के लिए बंदरगाहों को सशक्त बनाना। दिशा निर्देशकों का उद्देश्य सी एस आर गतिविधियों के माध्यम से स्थानीय सामुदायिक मुद्दे को प्रभावी ढंग से संबोधित करने के लिए बंदरगाहों को सशक्त बनाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, बंदरगाहों के लिए उनके शुद्ध लाभ के आधार पर सी एस आर बजट कैसे आवंटित किया जाएगा? फर्स्ट ऑप्शन है सभी बंदरगाहों के लिए निश्चित प्रतिशत। सेकंड ऑप्शन है 100 करोड़ या उससे कम वार्षिक शुद्ध लाभ वाले बंदरगाहों के लिए 3 से 5%। थर्ड ऑप्शन है 100 करोड़ से 500 करोड़ के बीच वार्षिक शुद्ध लाभ वाले बंदरगाहों के लिए 2 से 3%। और फोर्थ ऑप्शन है 500 करोड़ से अधिक वार्षिक शुद्ध लाभ वाले बंदरगाहों के लिए 0.5 से 2%। और ऑप्शन नंबर फिफ्थ है उपयुक्त सभी।
बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बंदरगाहों के लिए उनके शुद्ध लाभ के आधार पर सीएसआर बजट कैसे आवंटित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा दोस्तों ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। सीएसआर बजट आवंटन बंदरगाहों के शुद्ध लाभ के आधार पर भिन्न होता है, जिसमें तीन से पाँच परसेंट, दो से तीन परसेंट और जीरो दशमलव पाँच से दो परसेंट के विकल्प होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, एमएसएमई सहायता के लिए श्री नारायण राणे द्वारा लॉन्च किए गए पोर्टल का नाम क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है Udyami Bharat portal, second option है MSME growth portal, third option है चैंपियंस 2.0 पोर्टल और फोर्थ ऑप्शन है एमएसएमई डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म। बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा दोस्तों option number C champions 2.0 portal हो जाएगा। श्री नारायण राणे ने चैंपियंस 2.0 पोर्टल लॉन्च किया है, जो एमएसएमई के बीच शिकायत निवारण और ज्ञान साझा करने के लिए एकल खिड़की प्रणाली के रूप में कार्य करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, क्लस्टर परियोजनाओं और प्रौद्योगिकी केंद्रों की जियो ट्रेनिंग की सुविधा के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? फर्स्ट ऑप्शन है Jio M S M E, second option है M S M E geo tracker, third option है क्लस्टर जियो और फोर्थ ऑप्शन है geo tag M S M E. बताइएगा दोस्तों, वह कौन सा ऐप लॉन्च किया गया था? इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, geo tag M S M E. M S M E से जुड़े क्लस्टर परियोजनाओं और प्रौद्योगिकी केंद्रों की जियो ट्रेनिंग को सक्षम करने के लिए geo tag M S M E नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, किस नियामक संस्था ने टाटा टेक्नोलॉजीज के आईपीओ को मंजूरी दी है? फर्स्ट ऑप्शन है आरबीआई, भारतीय रिजर्व bank. सेकंड ऑप्शन है सेबी, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। थर्ड ऑप्शन है आईआरडीआई, भारतीय बीमा नियामक और विकास प्राधिकरण। फोर्थ ऑप्शन है एनएसई, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। बताइएगा दोस्तों, किस नियामक संस्था ने टाटा टेक्नोलॉजीज के आईपीओ को मंजूरी दी है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, वह है हमारा option number B, SEBI. SEBI भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड भारत में मंजूर, भारत में पूंजी बाजार नियामक है जो आईपीओ की देखरेख और अनुमोदन करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में लगातार 12 वर्षों तक कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? फर्स्ट ऑप्शन है कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, सेकंड ऑप्शन है ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय, थर्ड ऑप्शन है स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय और फोर्थ ऑप्शन है Massachusetts Institute of Technology MIT। तो जल्दी से कमेंट करके बताइएगा दोस्तों, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में लगातार 12 वर्षों तक कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, वह है हमारा option number D, Massachusetts Institute of Technology MIT ने लगातार 12 वर्षों तक क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कितने भारतीय विश्वविद्यालय शामिल हैं? फर्स्ट ऑप्शन है ए पैंतीस, बी इकतालीस, थर्ड पैंतालीस और फोर्थ है फिफ्टी। तो बताइएगा दोस्तों, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 में कितने भारतीय विश्वविद्यालय शामिल हैं?
वह हमारे 45 भारतीय विश्वविद्यालय शामिल हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। Q S world university ranking 2024 में 45 भारतीय विश्वविद्यालय शामिल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, एस सी एस टी उद्यमियों के समर्थन के लिए उत्कृष्टता केंद्र सी ओ ई स्थापित करने के लिए किस संगठन ने एम एस एम ई मंत्रालय के साथ सहयोग किया है? फर्स्ट ऑप्शन है राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम N S I C, second option है जी ई एम सरकारी ई मार्केट प्लेस, थर्ड ऑप्शन है सिडबी भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक, फोर्थ ऑप्शन है L G electronics India private limited. तो बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम N S I C. N S I C ने L G electronic India private limited और electronic sector skill council of India के सहयोग से एस सी एस टी उद्यमियों को समर्थन देने के लिए उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना की है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, कौन सी वित्तीय कंपनी आईपीओ जून 2023 तक के माध्यम से 1200 करोड़ रुपए जुटाने की योजना बना रही है? फर्स्ट ऑप्शन है टाटा टेक्नोलॉजी, सेकेंड ऑप्शन है S B F C finance, third option है गांधार ऑयल रिफाइनरी और फोर्थ ऑप्शन है टाटा मोटर्स। बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? कौन सी वित्तीय कंपनी आईपीओ के माध्यम से 1200 करोड़ रुपए जुटाने की योजना बना रही है? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B, S B F C finance. S B F C finance अपने आईपीओ के जरिए 1200 करोड़ रुपए जुटाने की योजना बना रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, कौन सा विश्वविद्यालय क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 के शीर्ष 10 में शामिल होने वाला एकमात्र एशियाई संस्थान है? फर्स्ट ऑप्शन है national university of Singapore N U S, सेकेंड ऑप्शन है सिंघुआ यूनिवर्सिटी, थर्ड ऑप्शन है पेकिंग यूनिवर्सिटी और फोर्थ ऑप्शन है नानयांग टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी। बताइएगा फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा क्या हो जाएगा, वह कौन सी यूनिवर्सिटी है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, national university of Singapore N U A S. National university of Singapore Q S world university ranking 2024 के शीर्ष 10 में जगह पाने वाला एकमात्र एशियाई विश्वविद्यालय है। आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे। अगर सभी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे लगे हों और हेल्पफुल लगे हों तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, @Mansistudychannel। थैंक यू दोस्तों।